नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखर्ना उम्योपेटिक क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों, आज आपने जिस आइकन को क्लिक करके आप इस वीडियो पे आए हैं हम आपके उस सपने को पूरा करने का एक बहुत बड़ा अच्छा सा मंतर आपको देंगे साथियों, हर व्यक्ति की ख्वाइश होती है, इच्छा होती कि वहाँ चमके और आकरशड का केंदर बने और इसमें कोई बुराई नहीं है और इसके लिए न जाने हम क्या क्या करते हैं उस चमक को प्राथ करने के लिए, उस गोल्डेन शाइन को प्राथ करने के लिए हम किसी भी हद तक जाते हैं हम बजार से शिमर्स लाते हैं, हम बजार से गोल्डस लाते हैं हम बजार से सब कुछ लाते हैं, पैसा खर्श करते हैं कीम्ति लेकिन उसको लगाने के दो दिन बाद हम अपने को वहीं पाते हैं जहां से चले थे वहाँ जो चेहरे पे golden shine चाहिए होती है वहाँ बहुत लोगों के नहीं आ पाती और उनमें वो आकरसर नहीं बन पाता कि उनमें self confidence आ पाए क्योंकि अगर आप में self confidence है तभी आप आगे की लड़ाई लड़ सकते हैं हम आपको बताएंगे ऐसा है जादूई नुसका जो आपको एक आपके चेहरे आपके शरीर पे golden shine लाएगा एक golden चमक लाएगा एक आपको समाज में आकरसर का केंदर बनाएगा अगर एक हजाल लोगों की भी गैदरिंग है तो एक हजाल लोगों में आप एक हो के चमकेंगे आप महिसूस करेंगे कि आप में आकरसर पैदा हुआ है हम आपको बताएंगे बहाग golden light वो औरा अपने चेहरे पे कैसे लाएगा वो सूरी की तेज अपने चेरे पे कैसे लाएं, सूरी के परताब का वो रंग गोल्डेन लाइट कैसे चेरे पे लाएं निश्चित रूप से हम सब चाहते हैं ऐसा हो और मैं फिर कहूंगा इस चाहत की दोड़ में हम पैसा बर्बाद करते जाते हैं अपना लेकिन हमको कुछ नहीं मिलता है मैं आपको ये बात इसलिए बता रहा हूं साथियों कि अगर आप जरूरत नहीं समझोगे तो आप नुस्खे को नहीं करोगे आप क्रीमों में उल्जे रहोगे और आप पैसा बर्बाद करते रहोगे और वही रहोगे लेकिन अगर आप कुछ जो अपने घरेलों नुस्खे हैं उनको आप कर लोगे तो आप ज़्यादा फाइदे में रहोगे आपका पैसा भी बचेगा और आपको फाइदा भी मिलेगा हम आपको बताते हैं आपके चेरे पे चमक लाने की एक गोल्डेन शाइन लाने की सूर्ज जैसा परताप लाने की सूर्ज जैसा तेज लाने की भीड में आकरसन का केंद्र बने रहने की भीड में चमकने की बहुत कारगर नुस्खा बहुत छोटी सी बात है साथियों कोई बिशेद बात नहीं है आपको इसके लिए उस चमक को पाने के लिए उस शाइन को पाने के लिए चेरे पे उस गोल्डेन शाइन को चेरे पे पाने के लिए और अपने को आकरसर का केंद्र बनाए रखने के लिए बहुत छोटा सा काम करना है आपको एक बड़ा चम्मच ग्राम फ्लोर लेना है ग्राम फ्लोर यानि बेशन आपको एक बड़ा चम्मच बेशन लेना है आपको एक उससे थोड़ा छोटा चम्मच मलाई लेनी है मलाई यानि की क्रीम और आपको चुटकी भर हल्दी लेनी है हल्दी यानि टर्मरिक ये ध्यान रह साति हो जो टर्मरिक हल्दी आप लीजेगा वो गाठ वाली हल्दी को घर में पीश के वो हल्दी लीजेगा बजार वाली हल्दी रह लीजेगा तो आप besan, यानि की gram floor, मलाई, यानि की cream जो दूद में पढ़ती है, उपर की जो सते में पढ़ती है, एक चमच वहाँ, एक चमच besan, और एक चुटकी भर haldi, हaldi यानि turmeric, इन तीनों चीजों को मिलाकर आपको mix करके छोटी सी कटोरी में paste बना लेना है, और उसको आपको मल दीजेगा उसको जब 15 मिट पर सूख जाएगा आपके चेरे पर सलूशन पैक उसको आप योई ड्राइबस ऐसे मल दीजेगा पूरी तरह से आपका स्किन पील हो जाएगी आपके जित्ते डेट सेल्स है वहाँ खतम हो जाएगे आपका जित्ता मैल है जित्ता डर्ट है आपके चेरे पर वहाँ खतम हो जाएगी चेरा पूरी तरह मौस्चराइज हो जाएगा और चेरे पर वहाँ गोल्डन शाइन आ जाएगा जिसके लिए आप इस वीडियो को क्लिक करके आइकन को क्लिक करके आप हमारे इस वीडियो पर आए हैं कि आप ये नुस्का करिएगा साथियों यहां पौरानिक नुस्का है हम लोगों के आज शादी में मेहंदी हमारे मुस्लिम भाईयों में मेहंदी हिंदू भाईयों में जो है वहा हल्दी की रस्म होती है वहां सब इसी का होता है क्योंकि वो खास दिन के लिए एक हमा अगर we SPD मर्रा में करेंगे ऊप देखेंगे एक महीने के अंदर या एक महीना-थो मैं Isable में जादर ही कह रहा हूं 15 दिन जैंदर आपके चेहरे पर वह सूर के प्रताफ की जो golden पाइदा मिला या नहीं मिला दोनों बाते आप कमेंट पोर्शन में लिखें ताकि समाज के अने लोग देख पाएं मन में साथियो कोई क्वेरी हो आपके तो आप यूट्यूब नोटिफिशन पैनल में अपनी क्वेरी लिख सकते या फिर हमें वाट्सैप कर सकते हैं क्वेर क्लिक करके योही सबसे नया वीडियो सबसे पहले प्राप्त करते रहिएगा आपका साथियो इतनी देर इतना वक्त हमारे साथ गुजारने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद यहां क्लिनिक यहां कामना करता है कि आप अपने कर्मों से अपने अमाल से अपने विचारों स पूरे संसार में चमकें और अपना चेरा चमकाने के लिए आप यहां बेशन, मलाई और हल्दी इनके मिश्चर का प्रियोक करें और स्वस्त रहें, खुश रहें, मस्त रहें धन्यवाद कि नपना चेरे स करें और संसा सक रहें और स्वस्त रहें, प्रज थाना करेंगा है करो